Hello dear students, welcome to Unacademy JEE YouTube channel. मैं Kailash Sharma आज आप लोगों के लिए एक और बेहतरीन JEE advanced का क्वेश्चन लेके आया हूं, क्योंकि हमारी ये जो सीरीज है जिसमें हम 15 मिनट के अंदर आप लोगों को एक ऐसा क्वेश्चन कराते हैं जो आपके JEE advanced के मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स को कवर करता हो। मैं 2024 और 2025 दोनों को ध्यान में रखते हुए क्लास 11th के mechanics वाले पोर्शन से ऐसे क्वेश्चंस करवा रहा हूं जिनमें मल्टीपल कॉन्सेप्ट यूज होने वाले हैं। आज का जो क्वेश्चन है बहुत बेहतरीन है, क्योंकि इसमें ऑलमोस्ट हर एक topic of the mechanics apply होता है। क्या आप इस क्वेश्चन को मेरे से पहले सॉल्व कर सकते हैं? ये कमेंट करके मेरे को बताओगे आप, क्योंकि आपको जब मैं फ्रेम से बाहर जाऊंगा, जब मैं क्वेश्चन को आपके सामने रखूंगा, आप उस दौरान वीडियो को पॉज करके पहले इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे एंड देन इसका सोल्यूशन देखेंगे। लेकिन आप पाएंगे कि इस क्वेश्चन में हर एक कॉन्सेप्ट mechanics का यूज हो चुका है। क्या है क्वेश्चन, रीड करते हैं एक बार क्वेश्चन को। यहां पर देखिए भाई, क्वेश्चन मैं एक बार रीड कर देता हूं आपके लिए। One fourth length of a uniform rod is placed on a rough horizontal surface and rod start rotating about the edge at an angle theta between the rod and the horizontal. The rod begin to slide on the edge. The coefficient of the friction between the rod and the surface is mu. और यहां पे बच्चों x tan theta equal to 4 mu दे रखा है, x की वैल्यू इन्होंने आपसे पूछी है। क्वेश्चन पढ़ने में तो बहुत अच्छा लगा है ना, ऐसा लगा सर ये तो हो जाएगा, बड़े आराम से हो जाएगा, लेकिन ये क्वेश्चन बहुत प्यारा है बच्चों ना, इसकी तो जितनी तारीफ की जाए ना उतनी कम है। ऐसा समझ लो, जैसे देखो बच्चों, मान लो ये ये टेबल है और इसके एज पे मतलब मैंने ऐसे रॉड रखी होती, क्या ये गिरेगी? ये तो गिर जाएगी क्योंकि उंगली पे रखी है ना, उंगली नहीं ऐसे रखते हैं, ठीक है। क्या ये गिरेगी? नहीं, क्योंकि आप बोलोगे सर ये वाला पोर्शन आपने कम रखा है, मैंने और बढ़ा दिया इसको, और बढ़ाते ले जा रहे हैं। बीच में बच्चों मिड पॉइंट तक, मतलब ना मिड पॉइंट तक भी नहीं गिरेगी। लेकिन अगर कोई कहे कि वन फोर्थ लेंथ इसके ऊपर रखनी है तो वो तो गिरेगी भाई, है ना। अब ये गिरेगी किस तरीके से गिरेगी? देखो एक तरीका है कि यहां पे ऐसे घूमती हुई गिरे, मतलब ना इसके अबाउट ऐसे ऐसे घूमती हुई गिरे, ठीक है, ऐसे घूमती हुई गिरे, तो इस वाले पॉइंट के अबाउट सिर्फ घूम रही हो, मतलब ना ये पॉइंट स्लिप ना हो। लेकिन उन्होंने बोला है कि जब ये थीटा रोटेट कर जाएगी, जब ये ऐसी हो जाएगी, तब ये हो रही है स्लिप, मतलब काइनेटिक फ्रिक्शन लग रहा होगा यहां पे। उससे पहले क्या हो रहा है बच्चों, इस जगह पे हिंज तो हो नहीं रखी है, उससे पहले क्या हो रहा है बच्चों, स्टैटिक फ्रिक्शन लग रहा होगा, स्लिपिंग नहीं हो रही है, स्टैटिक काइनेटिक, जिस मोमेंट पे स्टैटिक से काइनेटिक में कन्वर्ट हो रहा है उस मोमेंट पे आपसे इन्होंने क्या पूछ लिया कि बताओ उस थीटा का रिलेशन म्यू के साथ क्या होगा। क्वेश्चन समझ में आया? एक्सप्लेनेशन समझ में आई? अभी तो क्वेश्चन एक्सप्लेन किया है, क्वेश्चन थोड़ा आंसर थोड़ी बताया है। खैर आंसर भी इसी तरीके से समझ में आ जाएगा, लेकिन अगर आप इस क्वेश्चन को अपने आप से कर पाए थे तो बताना जरूर कि सर मैं इसको कर पाया। इसका आंसर अभी आपको पता चल जाएगा, ठीक है। आंसर के लिए तो पूरा देखना पड़ेगा ना वीडियो यार आपको, और मेरी एक्सप्लेनेशन भी देखनी चाहिए कि मैं कैसे इसको सॉल्व कर रहा हूं। मैंने आपको पहले बता दिया ये एक ऐसा क्वेश्चन है, नाम बेशक रोटेशन डला हुआ है, लेकिन इस क्वेश्चन के अंदर लगेगा Newton's laws of motion, friction, work power energy, circular motion, centre of mass, rotational motion. छह टॉपिक लगेंगे बच्चों, छह टॉपिक के कॉन्सेप्ट इस क्वेश्चन में लग रहे होंगे। तो ऐसा क्वेश्चन तो करना बहुत जरूरी होता है बच्चों। ऐसे ही क्वेश्चंस फिजिक्स में मैं हमारी सीरीज में ऐड करता जाऊंगा। चलिए भाई सॉल्व करते हैं इस वाले क्वेश्चन को ना। रॉड गायब कर दी मैंने यहाँ पे ना, <laughs> इंटेंशनली की है बच्चों ना, बिकॉज हम चाहते थे कि हम इसको अच्छे से बनाएं। तो बच्चों यहाँ पे हो क्या रहा है, अरे यार ऐसा क्यों कर रहे हो, एक मिनट बच्चों ना। तो यहाँ पे बच्चों हो क्या रहा है कि रॉड पहले ऐसे रखी हुई थी, ठीक है, मुझे थोड़ी थिन रॉड बनानी थी इसमें ना, इस चक्कर में मैंने इसको गायब कर दिया। इस रॉड का कितना लेंथ बच्चों इसके ऊपर रखा हुआ है, only this length is L by four. बच्चा बच्चा जानता है कि सर ये रॉड जो है अपने आप रुक ही नहीं सकती, ऐसे यहाँ पे गिरेगी गिरेगी, क्योंकि इसका सेंटर ऑफ मास कहाँ रखा है बच्चों, यहाँ पे होगा ना सेंटर ऑफ मास, तो एमजी लग रहा होगा ना उधर, गिरेगी गिरेगी, ऑब्वियस सी बात है गिरेगी। Point of application of the weight जो होगा मतलब ना एमजी, ओके। अब जब गिरेगी अच्छी बात है, इन्होंने बोला है कि भाई जब ये गिर रही है ना रॉड, तो ये, अ, यहां तक, कब तक, एक थीटा एंगल तक। अब बच्चों मैं डबल लाइन नहीं बना रहा यार ना, टेढ़ी बना दूं क्या, क्या चाहते हो, डबल लाइन, ओके लो, खुश और दुखी करेगा कोई बात नहीं, लेकिन तुम खुश तो हम खुश। ये कह रहे हैं कि इस एंगल के थीटा होने तक, इस एंगल के इस पॉइंट के अबाउट थीटा एंगल रोटेट करने तक, तो ये बच्चों पता है यहां पे क्या हो रहा है, एक तरीके से हिंज की तरह काम कर रहा है, स्टैटिक फ्रिक्शन लग रहा है, स्लिपिंग ही नहीं हो रही, static friction, slipping not allowed. तो इस थीटा एंगल पे लिमिटिंग फ्रिक्शन लग रहा होगा, क्योंकि इसके जस्ट बाद स्लिपिंग स्टार्ट होने वाली है। एक बात तो मेरे को समझ में आ गई कि थीटा एंगल मतलब मुझे तो इसी जगह पे बात करनी है ना, तो ये बच्चों जब तक रॉड यहां से गिर रही है ना तब तक तो स्टैटिक लग रहा है। स्टैटिक की वैल्यू कितनी होती है, जितनी जरूरत होती है उतना लगता है, तो हमें जरूरत भी नहीं है उसको पता करने की। हमें पता कब करना है, हमें तो तब पता करना है जब ये थीटा एंगल पे आ जाएगा और यहाँ पे जस्ट स्लिपिंग स्टार्ट होने वाली है। स्लिपिंग किधर की तरफ होगी, ऊपर भाग जाएगी क्या? क्या बात कर दी यार, ऊपर थोड़ी भागेगी, इधर भागेगी ना ये, तो ये इधर जाना चाहेगी। तो रॉड जब इधर जाना चाहेगी तो फ्रिक्शन किधर लगाएंगे रे, फ्रिक्शन किधर लगाऊंगा मैं, इधर की तरफ। कौन सा फ्रिक्शन लगाऊंगा, ऑब्वियस बात है स्लिपिंग जस्ट स्टार्ट होने वाली है, लिमिटिंग लगाऊंगा ना, तो लिमिटिंग कितना होता है, म्यू इंटू नॉर्मल के बराबर। लिमिटिंग ज्यादा पंगे नहीं करता भाई, नॉर्मल की वैल्यू पता है ना तुम्हें, तो म्यू इंटू नॉर्मल कर दो। स्टैटिक बहुत नखरेबाज है, सेल्फ एडजस्टिंग इन नेचर, जितनी जरूरत उतने लगेंगे, जिधर जरूरत उधर लगेंगे, ऐसे करता है ना नखरे। लेकिन हमें पता है कि स्लिपिंग जस्ट होने वाली है, इसलिए हमें पता लग गया कि यहाँ पे हमें कौन सा फ्रिक्शन लगाना है, लिमिटिंग फ्रिक्शन मतलब म्यू इंटू नॉर्मल के बराबर। अच्छा, इस जगह पर नॉर्मल कैसे लगेगा? आप बोलोगे सर पॉइंट और रॉड का कॉन्टेक्ट है तो रॉड के परपेंडिकुलर लगता है, ठीक है। पॉइंट और रॉड का कॉन्टेक्ट है तो रॉड के परपेंडिकुलर लगेगा। यहाँ पे बच्चों नॉर्मल भी लग रहा होगा ऐसे, ओके। और कौन सा फोर्स लग रहा होगा बच्चों? एमजी लग रहा होगा सेंटर ऑफ मास पे ना, एमजी भी तो लगेगा। एमजी को कहाँ भेज दोगे तुम? एमजी तो हमेशा रहेगा बना हुआ। तो बच्चों जो जो पहले फोर्सेस लग रहे हैं ना उनको लिख लो, ठीक है। सेंटर ऑफ मास में एमजी लग गया, यहाँ पे नॉर्मल लग गया, और ये कौन सा है? म्यू इंटू नॉर्मल के बराबर, क्योंकि हम लिमिटिंग फ्रिक्शन की बात कर रहे हैं। तो पहले तो इस जगह पे ये, ये हरकत हो रही होगी। आप बोलोगे सर ये बात तो सही है, चलो ठीक है, अच्छा लगा हमें यहाँ तक पहुंच गए। अब हमें बात किसकी करनी है बच्चों? फोर्सेस वगैरह की बात करनी है। म्यू को पिक्चर में लेके आना है। हमारे जो क्वेश्चन है ना उसमें हमें म्यू और थीटा के बीच में रिलेशन पता करना है। तो मतलब हमें फोर्सेस की इक्वेशन लिखनी पड़ेगी। तो फोर्सेस की इक्वेशन लिखने के लिए क्या करना पड़ेगा? अब यहाँ पर तो फोर्सेस सारे के सारे अजीबोगरीब डायरेक्शन में लग रहे हैं। हमेशा बच्चों जब बहुत सारी डायरेक्शन में फोर्स लग रहे हो ना तो दो म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन पकड़ लिया करो, उन दो म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन में सारे फोर्सेस के कंपोनेंट कर लिया करो। तो यहाँ पे दो म्यूचुअली परपेंडिकुलर डायरेक्शन में कौन सी चूज करूंगा? रॉड के अलोंग और रॉड के परपेंडिकुलर। तो मैंने क्या किया, एमजी के कंपोनेंट कर लेते हैं, क्योंकि एक ही फोर्स है जो कि रॉड के अलोंग नहीं है या रॉड के परपेंडिकुलर नहीं है। मैंने इसका कंपोनेंट कर लिया और एक कंपोनेंट बच्चों इसका मैंने इधर कर लिया, ठीक है, ओके। अब आप बोलोगे सर ये एंगल कैसे लिखूंगा मैं? तो मैं बताया देखो ये वाला एंगल, ये वाला 90 माइनस थीटा होगा, तो ये भी 90 माइनस थीटा होगा ना बच्चों, रॉड का वर्टिकल के साथ एंगल 90 माइनस थीटा, तो ये थीटा होगा। तो बच्चों ये आएगा एम जी साइन थीटा के बराबर, ठीक है, और ये आएगा बच्चों एम जी कॉस थीटा के बराबर। क्या आपने कंपोनेंट समझ में आए बच्चों? एम जी के कंपोनेंट ऐसे कर लोगे। अब सारे फोर्स बच्चों किधर हो गए? रॉड के अलोंग हो गए, रॉड के परपेंडिकुलर हो गए। आपको पता होना चाहिए कि किसी भी डायरेक्शन में ना नेट फोर्स जो होता है ना वो m into acceleration of centre of mass के बराबर होता है। सेंटर ऑफ मास कहाँ है यहाँ का, इस पर, इसका बच्चों यहाँ पे, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है हमें एफ एफ की इक्वेशन तो लिखनी पड़ेगी, F equal to M A लगाना पड़ेगा। लेकिन पंगा पता है यहाँ पे क्या हो रहा है कि सेंटर ऑफ मास का एक्सेलरेशन क्या होगा, तो what is the motion performed by the centre of mass. सोचो भाई, सोचो जरा, सोचो कि सेंटर ऑफ मास कैसी मोशन कर रहा होगा। तो मुझे ये पता है कि ये वाला पॉइंट स्लिप नहीं कर रहा था, इसके अबाउट क्या ये पूरी रॉड जो है रोटेशनल मोशन कर रही होगी, नहीं कर रही होगी? आप बोलोगे हाँ सर, इस वाले पॉइंट के अबाउट पूरी रॉड जो है रोटेशनल मोशन कर रही है। तो सेंटर ऑफ मास क्या कर रहा होगा? सर्कुलर मोशन। किस रेडियस के सर्कल में? एल बाई फोर रेडियस के सर्कल में, क्योंकि एल बाई फोर है। अच्छा मैं एल बाई फोर लिखना भूल गया था क्या यहाँ पे, बहुत गलत बात, ठीक है, अब हो गई सही बात। तो एल बाई फोर रेडियस के सर्कल में सर, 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 सर्कुलर मोशन कर रहा होगा ये सेंटर ऑफ मास। आप बोलोगे सर बिल्कुल सही है, यहां तक तो मुझे बिल्कुल भी कोई डाउट नहीं है। तो सेंटर ऑफ मास जब सर्कुलर मोशन करता है तो बच्चों what kind of acceleration it can have, मतलब नहीं, ऐसे तो गलत हो जाएगा ना। सर्कुलर मोशन में जो एक्सेलरेशन होता है उसके क्या क्या कंपोनेंट हो सकते हैं, तो तुम्हें ये पता होना चाहिए कि सर्कुलर मोशन अगर कोई बॉडी कर रही होती है ना, तो उसके पास दो कंपोनेंट ऑफ द एक्सेलरेशन होते हैं, एक होता है सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन और एक होता है टेंजेंशियल एक्सेलरेशन। तो ये सर्कुलर मोशन किसके अबाउट कर रहा होगा, इस वाले पॉइंट के अबाउट ऐसे घूम रहा होगा, तो इसके पास कैसे कैसे एक्सेलरेशन होंगे, एक होगा सेंटर की तरफ और एक होगा टेंजेंशियल। टेंजेंशियल और सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन के बारे में किसी को कुछ पता है क्या? बोले सर पता कर लेंगे, नहीं पता है तो, है ना, ऐसे ही सोच रहे हो ना तुम। तो सेंट्रीपिटल तो बच्चों इधर की तरफ होगा और टेंजेंशियल किधर की तरफ होगा रे, टेंजेंशियल होगा इधर की तरफ। तो ये हो गया टेंजेंशियल एक्सेलरेशन और ये हो गया बच्चों इसका सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन। आप बोलोगे सर आपने तो काम बहुत आसान कर दिया, अब तो मेरे को दिखने लगा है इसमें क्या करना है मुझे। तो मैं कहूँगा कि तुम्हें दिखने लगा है, मेरे को भी दिखने लगा, ठीक है। तो इसमें क्या करना होगा बच्चों, एक तो रॉड के अलोंग इक्वेशन लिखनी है और रॉड के परपेंडिकुलर लिखनी है। तो बोलोगे सर काम तो खत्म हो गया, मैं कहूँ अभी नहीं हुआ रे, रुक जा थोड़ा सा ना। तो सेंटर ऑफ मास का एक एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ है, तो ऊपर की तरफ नेट फोर्स आना चाहिए, तो म्यू एन माइनस का, क्या मैं ये लिखूँगा या नहीं लिखूँगा, म्यू इंटू एन माइनस का M G sine theta is equal to M into A centripetal. Centripetal acceleration क्या होगा, इस जगह पे इसके पास एक एंगुलर वेलोसिटी आ गई होगी M omega square into L by four के बराबर, ठीक है, एल बाई फोर के बराबर एम ओमेगा स्क्वायर, क्योंकि इसकी रेडियस है एल बाई फोर, तो M omega square L by four, ये होगा या नहीं होगा बच्चों पहला इक्वेशन? आप बोलोगे बिल्कुल सही है सर, टेंशन ही मत लो, है ना। दूसरा इक्वेशन बच्चों किधर लिखना है, इधर की तरफ, नेट फोर्स किधर की तरफ है, इधर की तरफ, तो एम जी कॉस थीटा दूसरा इक्वेशन बच्चों क्या आएगा, अभी काम खत्म नहीं हुआ है बच्चों, वेरिएबल इसमें बहुत है। एम जी कॉस थीटा माइनस का normal is equal to M into क्या, tangential acceleration. Tangential acceleration circular motion में किसके बराबर होता है बच्चों, अल्फा इंटू आर के बराबर। सब बच्चे बच्चे को पता होना चाहिए ये तो। तो इसका एक एंगुलर एक्सेलरेशन भी होगा, अल्फा नहीं होगा तो टेंजेंशियल एक्सेलरेशन नहीं होगा। अल्फा इंटू आर, आर मतलब एल बाई फोर। ये समझ में आया बच्चों, this is the second equation. लेकिन अब आप कहोगे सर आपने तो प्रॉब्लम बढ़ा दी, कैसे, नॉर्मल आपने वेरिएबल ले रखा है, ओमेगा आपने पता नहीं कहाँ से ला दिया, अल्फा भी ले आए आप, तो अब इनको घटाना चालू करो। मैंने कहा ठीक है, डोंट वरी, मैं हूं ना। पहले तो ये बताओ बच्चों अल्फा किसकी वजह से आता है, what is the cause of alpha? Torque. Torque लग रहा होगा ना, उसी वजह से अल्फा आ रहा होगा। टॉर्क किसका लग रहा है बच्चों, तो किसके अबाउट लिखना ज्यादा अच्छा रहेगा, इस पॉइंट के अबाउट, ये इसके अबाउट ये रुका हुआ है ना बच्चों अभी पॉइंट, इसके अबाउट लिखो ना टॉर्क। इसके अबाउट किसका टॉर्क आएगा, नॉर्मल का तो नहीं आएगा, म्यू एन का नहीं आएगा, इसी से पास हो रहे हैं, एम जी साइन थीटा का नहीं आएगा क्योंकि वो भी इसी से पास हो रहे हैं, इसका आएगा ओनली, इसका एम जी कॉस थीटा का। तो अपन एक इक्वेशन और लिखेंगे क्या, M G cos theta Into L divided by four, यही होगा ना टॉर्क एम जी कॉस थीटा का। आपने कहा हाँ sir, is equal to I about this point. अरे यार अगर मैं इस पॉइंट को बोल दूं ए, तो क्या मैं आई अबाउट ए लिख सकता हूं? आई अबाउट ए आएगा बच्चों, I about centre of mass plus का parallel axis theorem M L divided by four का होल स्क्वायर। आप कहोगे सर ये तो बहुत अच्छी बात है, लिख सकता हूं बिल्कुल। इसके अबाउट मोमेंट ऑफ इनर्शिया कितना आता है बच्चों? M L square by twelve, और इसके अबाउट कितना आ रहा है? M L square by sixteen. Twelve और सिक्सटीन का एलसीएम क्या रहेगा बच्चों? तो M L square divided by twelve plus का बहुत बहुत लंबा जाता है बच्चों ये क्वेश्चन ना, इसलिए मैं इधर उधर सब जगह जहां भी जगह मिल रही है ना मेरे को, मैं यूज कर ले रहा हूँ, ठीक है। गलत कर दिया मैंने वैसे यहाँ पर, इसको जगह को यूज नहीं करना चाहिए क्योंकि यहाँ पे हमें इसकी जरूरत पड़ेगी, ठीक है। मैं इसको डायरेक्ट लिख दूं बच्चों, मुझे लग रहा है इसका seven M L square by forty eight आ रहा होगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया ना। लिख देते हैं बच्चों आई अबाउट ए जो आ रहा है ना बच्चों, सेवन एम एल स्क्वायर। आप देखो करके देखो ना यार, तुम आईआईटी की तैयारी कर रहे हो यार, ये क्वेश्चन तो बच्चा होना चाहिए तुम्हारे लिए, ठीक है। बोलोगे सर हम बच्चे हैं, क्वेश्चन बच्चा नहीं लग रहा मैं, सब सोच रहे हो अंदर अंदर, तो बोल दो। ओके, आई अबाउट ए बच्चों कितना आ गया? Seven M L square divided forty eight के बराबर। तो जब टॉर्क बच्चों इस एक्सेस के अबाउट लिखा है तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया भी उसी एक्सेस के अबाउट लिखेंगे हम। तो seven M L square divided by forty eight into alpha, I alpha, torque is equal to I alpha. Okay, एक काम करता हूं बच्चों, मैं पहले इसको उड़ा देता हूं, ठीक है। कितनी बार कटेगा ये? बारह, ठीक है। मुझे अल्फा, एक देखो यहाँ पे एल भी है, इसको उड़ा दिया। मुझे अल्फा एल बाई फोर की वैल्यू चाहिए, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ फोर इंटू थ्री, तो अल्फा एल बाई फोर को अलग कर लो और बाद बाकी को इधर ले जाओ, तो three divided by seven M G cos theta is equal to alpha L divided by four. ले जाके बच्चों यहाँ पुट कर दो, तो और नॉर्मल को ले जाना इधर और इसको ले आना इधर, तो M G cos theta minus का three by seven M G cos theta is equal to बच्चों नॉर्मल आ जाएगा। लो भाई एक नॉर्मल का रिलेशन आ गया, नॉर्मल आ जाएगा four by seven M G cos theta के बराबर, नॉर्मल की वैल्यू आ गई। पर काफी हेल्प मिल जाएगी अब अपन को ना यहाँ से। हेल्प कैसे मिल जाएगी आप कहोगे, हेल्प, हेल्प कैसे मिल जाएगी सर, हमें तो कोई हेल्प होती दिख नहीं रही। वो जो ऊपर वाली जो इक्वेशन थी ना, वहाँ पे जो एन है उसकी वैल्यू पता लग गई हमें ना, एन की वैल्यू पता लग गई, अभी ओमेगा की वैल्यू नहीं पता। आप कहोगे सर ओमेगा कैसे पता करेंगे, ठीक है। मैंने क्या बोला था पहले जब क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले, ये इक्वेशन कैसे लिखी है तुमने, ये वाली, ये देखो सारे कंपोनेंट वंपोनेंट करना सब सीख गए तुम इसमें ना, F equal to M A. तुम बोलोगे सर सेंटर ऑफ मास का कॉन्सेप्ट कहाँ पे आया? ये बच्चों सेंटर ऑफ मास में तो पढ़ते हैं net force on a body, body के बारे में जब बात कर रहे होते हैं, net force on a body equal to M into acceleration of the centre of mass, ठीक है। हाँ, सेंटर ऑफ मास वाली बात है ना, मुझे जस्टिफाई करनी थी क्योंकि मैंने बोल तो दिया था, मुझे बताना भी था कि लग रहा है भाई सेंटर ऑफ मास, ऐसा नहीं है सेंटर ऑफ मास नहीं लग रहा, लग रहा है।
अब बच्चों इस ओमेगा वाली कहानी को लिखते हैं। तुम्हें पता लग रहा है बच्चों कि सेंटर ऑफ मास जो है ना, इसका सेंटर ऑफ मास पहले यहाँ पे था, अब वो यहाँ पहुंच गया है। इस वजह से सेंटर ऑफ मास के नीचे पहुंचने की वजह से बच्चों इसकी पोटेंशियल एनर्जी घट गई होगी, और पोटेंशियल एनर्जी घटी है वही काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट हो गई है। ये जो होगा बच्चों ये L by four sine theta के बराबर होगा। तो सेंटर ऑफ मास कितना नीचे आया है, इतना। तो अब मैं क्या करता हूं, यहाँ पे थोड़ी सी ना जगह बना लेता हूं ताकि हम उसको यूटिलाइज कर सकें। तो मैं इक्वेशन लिखूंगा बच्चों, M G L by four sine theta, ये है पोटेंशियल एनर्जी जो कम हुई, ये कन्वर्ट हो गई है हाफ काइनेटिक एनर्जी में। काइनेटिक एनर्जी कौन सी, rotational kinetic energy, half I omega square. तो seven divided by forty eight M L square into omega square. लो जी, एक एल उड़ा देना यहां से, उड़ा दिया, ये टू भी उड़ा देना, उड़ा दिया। और हमें चाहिए यहाँ पे omega square L by four, तो omega square L by four बच्चों यहाँ से अलग कर लो, omega square L by four, तो बारह बचेगा ना यहाँ पे। ये मैंने सब सही किया है यहाँ तक, हाफ आई ओमेगा स्क्वायर, ठीक है। एम जी, ये एल बाई फोर था ना, L by four sine theta, हाँ तभी तो मैं सोचूं। तो यहाँ पे हो जाएगा बच्चों ट्वेंटी फोर, तो omega square L by four अलग कर लेना यहाँ पे, M omega square L by four अलग कर लेना, फोर अलग करोगे तो सिक्स इधर चला जाएगा, ये हो जाएगा six M G sine theta. कितना पेशेंस रखना पड़ेगा भाई इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में, ठीक है। सिक्स बाई सेवन इधर कर लेना, ये हो जाएगा M omega square L divided by four के बराबर। यहाँ पे मुझे इसी की वैल्यू तो चाहिए थी। अब अगर मैं इसको यहाँ पे ले जाकर रख दूँ, इसको यहाँ ले जाकर रख दूँ, तो म्यू इंटू एन कितने के बराबर आ जाएगा, म्यू इंटू एन बच्चों मेरे पास बराबर आ जाएगा, इसको यहाँ ले जाकर रख दो thirteen divided by seven M G sine theta, ये आ गया। एन की वैल्यू ले जाकर रख दो यहाँ पे, तो four divided by seven mu M G cos theta is equal to thirteen divided by seven M G sine theta. और यहाँ से एम जी को एम जी से उड़ाया, सेवन को सेवन से उड़ाया, मैं देख पा रहा हूँ यहाँ पे four mu is equal to thirteen tan theta, और यही तो पूछा था इन्होंने। तो तुम मुझे बताओ बच्चों, क्या मैंने तुम्हें जो बोला था वो सही बोला था? क्या जो मैंने तुम्हें कमिट किया था कि एक ऐसा क्वेश्चन जो पूरी mechanics का रिवीजन कराते, वो क्वेश्चन मैं आप लोगों को कराने वाला हूं। तो ये वही क्वेश्चन है ना, पूरी mechanics, फ्रिक्शन का कॉन्सेप्ट, नॉर्मल का कॉन्सेप्ट, मतलब न्यूटन लॉज ऑफ मोशन के concept, circular motion, centre of mass, rotation, सब कुछ तो लग गया यार, और क्या चाहते हो, है ना। The answer of this question is thirteen, so this option will be the correct option. ऐसे ही बेहतरीन क्वेश्चन और चाहिए तो, तो मैं थोड़ा सा एक काम करना पड़ेगा, नीचे जाके कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करना पड़ेगा कि sir we want more questions, okay. और सेशन को लाइक करना मत भूलना। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन इससे भी बेहतरीन लेके आते हैं। Okay bye, take care.